क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आप लोग के अपने trustworthy channel collective study for success से बहुत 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 स्वागत करता हूँ। तीस जून का Current Affairs हम लोग देखने वाले हैं हिंदी English दोनों ही भाषाओं में। टेलीग्राम चैनल का जो हमारा फ्री वाला टेलीग्राम चैनल है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ज्वाइन कर लीजिएगा। UPSC और यूपीपीएससी, ठीक है, यूपीपीएससी के लिए दो हज़ार बाईस, 2022 मेंस एंड 2023 का prelims और मेंस दोनों, उनका इंटीग्रेटेड वाला प्रोग्राम भी है, ठीक। उसके अलावा जो है डेली आंसर राइटिंग मेंस के लिए अभी वो अलग से है, ठीक है। One to one C G M programme जो मेंस के लिए वो अलग है, डेली मेंस आंसर राइटिंग अलग है, और Current Affairs का हमारा जो मॉड्यूल है, ठीक। तो इन सब की जानकारी के लिए, पेड कोर्सेज की जानकारी के लिए आप लोग बात कर सकते हैं nine six five zero three four seven two seven two पर। इस पर मैसेज भी कर सकते हैं टेलीग्राम पर या फिर व्हाट्सएप पर, ठीक। आज के दस मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो कि prelims और मेंस एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं UPSC, यूपीपीएससी, बीपीएससी और स्टेट पीसी एग्जामिनेशंस में। वो हैं ये सारे जिनको अब हम लोग देखेंगे विस्तार से। देखिए, भारत एनसीएपी, ठीक है, तो ये है न्यू कार असेसमेंट प्रोग्राम। तो ये कौन लेके आया है? यूनियन मिनिस्टर जो है, मिनिस्ट्री जो है रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवे, इन्होंने एक मसौदा आया था, ठीक, भारत एनसीएपी का, उसको जो है अप्रूव कर दिया है। ड्राफ्ट जीएसआर नोटिफिकेशन था ये। इसमें क्या होगा, क्रैश टेस्ट हुआ करेंगे, स्टार रेटिंग मिला करेगी कि कौन सी गाड़ी कितनी सेफ है स्ट्रक्चर वाइज और पैसेंजर के लिए कितनी सेफ है, ठीक, star one star two star three star. तो इससे क्या होगा, एक तो पैसेंजर सेफ, ठीक, और दूसरा जो लोग गाड़ियां बना भी रहे हैं उन लोग के बीच में एक हेल्दी कंपटीशन होगा कि they should also focus on the safety feature, क्योंकि रोड एक्सीडेंट और वो सब भी जरूरी है। तीसरी चीज़, जब यहाँ पे बढ़िया से ये लोग टेस्ट वेस्ट कर पाएंगे, सेफ्टी फीचर बढ़िया हो जाएगा, तो इससे हमारा जो india में बनेगी ऑटोमोबाइल, उनकी एक्सपोर्ट यानी कि निर्यात कैपेबिलिटी भी बढ़ेगी। तो हमारे लिए ये जो है ऑटोमोबाइल सेक्टर के लिए आत्मनिर्भरता यहाँ पे आएगी। हम खुद ही अपने टेस्ट कर रहे हैं। अभी हमको क्या है, सर्टिफिकेशन बाहर से कराने पड़ते हैं, तो बड़ा लंबा प्रोसेस होता है, ठीक है, और एक्सपोर्ट करना होता है तो बाहर से लेना जरूरी होता है। लेकिन अभी ये ग्लोबल टेस्ट जो होते हैं, जो स्टैंडर्ड है, उसी के अनुसार होने वाला है। तो ये सारे फीचर्स बेनिफिट्स हमें इसमें मिलेंगे और हम, हमारा एम है कि हम दुनिया में ऑटोमोबाइल जो सेक्टर में नंबर वन ग्लोबल हब, हब जो है बन सके, ठीक। तो ये सारी चीज़ें इसमें बताई गई हैं जो कि इम्पोर्टेंट थी। नंबर वन ऑटोमोबाइल हब बनना चाहते हैं इन इन द वर्ल्ड, जैसे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में हम मैन्युफैक्चरिंग हब बनना चाहते हैं मेक इन india मिशन के अंतर्गत, ठीक। अगला टॉपिक है डिफेंस एंड सिक्योरिटी इशू से वर्टिकल लॉन्च। वर्टिकल लॉन्च मतलब कि जैसे ये जो है यहाँ से सीधे ऐसे वर्टिकल लॉन्च शॉर्ट रेंज, ठीक, ज़्यादा रेंज कम, कम ही है, मतलब ज़्यादा रेंज है नहीं इसकी, ठीक। Vertical launch short range surface to air missile, यानी कि हवा में जो टारगेट्स हैं उनको मार गिराने के लिए है, ठीक। तो इसको फुल बोलते हैं V L S R S A M, surface to air missile system. इसका सफलतापूर्ण जो है अभी टेस्ट हुआ है डीआरडीओ के द्वारा इंडियन नेवी के साथ में, ठीक। तो इंडियन नेवी जो है वो अपने शिप से वर्टिकली लॉन्च करके जो एरियल टारगेट्स हैं उनको गिरा सकता है। कहाँ पे टेस्ट हुआ? इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज चांद, चांदीपुर में हुआ, ठीक। अभी इसको मैं मैप में भी दिखाऊंगा आपको, और उड़ीसा में है ये, ठीक है। तो ये सफलतापूर्ण हो गया। अब देखो इसमें क्या है, शिप से आप जो है एरियल थ्रेट जो भी आ रहे हैं उनको गिरा सकते हो, और टेस्ट अच्छा रहा है, सक्सेसफुली रहा है। हाई स्पीड एरियल टारगेट को जो है भेजा गया था, उसको मार गिराया। इंडियन नेवी की जो डिफेंस सिस्टम है वो बड़ अच्छी हो रही है। साथ ही साथ ये मिसाइल सब हम अब इंडिजीनियसली बना रहे हैं। तो इंडिजीनियसली आत्मनिर्भर जो भारत अभियान है उसमें देखिए फॉरेक्स बचता है, हमारे यहाँ खुद के यहाँ जो एम्प्लॉयमेंट बनता है, हमारी साइंस एंड टेक्नोलॉजी बढ़ती है, हम खुद एक्सपोर्ट कर पाते हैं, जैसे ब्रह्मोस कर रहे हैं अब, फिलीपींस खरीद रहा है, पढ़ाया था मैंने आप लोगों को, ठीक। बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं। तो ये है सेफ्ट। अब क्योंकि मिसाइल विसाइल है तो ये सब हमारा एक कुछ सिक्योरिटी फीचर भी हम ऐसा लगाते हैं कि कोई दूसरा हैक ना कर पाए, तो सब इन हाउस हो तो बढ़िया है। तो आत्मनिर्भर भारत और वो भी डिफेंस क्षेत्र में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लोग जो है इससे रिलेटेड टॉपिक मिसाइल सिस्टम पढ़ सकते हो आज, ठीक है, होमवर्क है। और अगला टॉपिक है standard for electronic vehicle batteries, ठीक, जो इंडियन, जो इंडियन स्टैंडर्ड बनाया गया है ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स के द्वारा, वो उसका नाम है एक सौ अठहत्तर पचपन और सेमी कॉलन एक सौ अठहत्तर पचपन one seven eight five five और दो डॉट हैं फिर 2022, ठीक। ये बिल्कुल वह इक्विवेलेंट है आपका, अगर आप I S O one two four zero five dash four दो हज़ार अठारह वाला सिस्टम का देखें स्टैंडर्ड, तो ये दोनों सेम है। बी I S India में जो है नेशनल स्टैंडर्ड बॉडी है, उसने ये निकाला है इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल की बैटरीज के लिए स्टैंडर्ड। ये ऐसा क्यों किया है, वाई? ये इसलिए किया है क्योंकि अभी आप लोगों ने देखा होगा इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स में आग बहुत लग रही है, बैटरी में आग बहुत लग रही है, उसके कई सारे कारण हैं। जाके पार्किंग में खड़ी कर दी, बहुत टाइम तक जो है वो खाली आइडल रहना, ये भी एक कारण है इसका, ठीक है ना, कि चल नहीं रही है, ठीक है। दूसरा, जैसे आपने कई बार देखा होगा कई सारे मोबाइल जो होते हैं वो आपके अगर आपने उनको चार्ज नहीं किया, ऐसे डेड पड़े रहे तो फिर वो ऑन ही नहीं होते, ठीक, तो बैटरी ख़राब हो जाती है। ज़्यादातर बैटरी किसकी होती है, लिथियम आयन की होती है, ये ध्यान रखना। इनको रिचार्ज करना और जो है फिर से यूज़ करना ज़्यादा ईजी रहता है, रिलायबल रहता है, ठीक। एक तो ज़्यादा टाइम तक खड़ी रहती है, दूसरा ये है कि टेम्परेचर बहुत कम टेम्परेचर पे, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर पे, उस पर वर्क करने में दिक्कत आ रही है, तो उसकी वजह से आग वाग लग रही है, ठीक। और स्टोरेज, ठीक, जैसे कई जगह स्टोरेज कैसे क्या कर रहे हो आप, कहाँ रख रहे हो, तो ये सारे मानक कैसे रखना है, क्या नहीं करना है, ये सब इस स्टैंडर्ड में बताए गए हैं। ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड ने ये अभी निकाला, ये दो इस तरीके के ईवी के लिए और स्टैंडर्ड निकालने वाला है इन नियर फ्यूचर। ठीक, तो बीआईएस क्या है, नेशनल स्टैंडर्ड बॉडी, और फेम स्कीम आप लोग जो है इसका फुल फॉर्म मुझे बताइएगा, थोड़ा पढ़ना भी चाहिए इसके बारे में। इसमें ये था फास्टर एडॉप्शन ऑफ जो है आपका इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स का जो है स्कीम है। फुल फॉर्म मुझे भी याद नहीं आ रही, इसलिए मैं आप लोग से भी पूछ रहा हूँ, ठीक, मुझे थोड़ा पढ़ा दीजिए। अगला टॉपिक है हेल्थ इश्यू से संबंधित Ayush wellness centre at president house. तो देखो आयुष आपको पता है, आयुर्वेदा, योगा, यूनानी, सिद्धा, होम्योपैथी, ठीक, तो इससे रिलेटेड जो है वेलनेस सेंटर खोले यार, जैसे हेल्थ वेलनेस सेंटर होता है ना, वैसे ये वेलनेस सेंटर, इसमें इन सब के जरिए जो है लोगों का उपचार किया जाएगा। तो देश का पहला आयुष वेलनेस सेंटर कहाँ खोला गया? प्रेसिडेंट हाउस में खोला गया। प्रेसिडेंट जो स्टेट है, बंगला है, पूरा जो है संपदा है, वहाँ पे खोला गया है। ये देश का भी आयुष वेलनेस सेंटर पहला ही है। अब इसका इलाज जो है अब प्रेसिडेंट हाउस स्टेट में खोला गया तो ऐसा तो है नहीं कि वहाँ पे आम जनता जा पाएगी, प्रेसिडेंट, वहाँ के कर्मचारी और वो सब लोग का ही वहाँ पे उपचार हो पाएगा। इसी तर्ज पे एम्स एम्स में भी हर जगह आयुष वेलनेस सेंटर खोले जाएँगे। अभी इसको खोला गया मिनिस्ट्री ऑफ आयुष और प्रेसिडेंट सेक्रेटेरिएट जो है, ठीक है ना, राष्ट्रपति सचिवालय, उन दोनों ने मिलकर इसको खोला है। देखिए कोविंद जी और ये सर्बानंद सोनोवाल हैं आसाम के, ये समय आयुष मंत्री हैं, तो इन्होंने मिलकर खोला है, ठीक। तो ये सारी चीज़ें इसमें याद रखिएगा। डीबी पाटिल, देखिए क्या है कि जैसे कि इंदिरा गांधी एयरपोर्ट है, नेशनल एयरपोर्ट, इंटरनेशनल एयरपोर्ट, तो उसको डीकंजेस्ट करने के लिए जेवर में आपका ग्रेटर नोएडा में एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट बन रहा है, ठीक। मैं एक तर्ज पे आपको बताना चाह रहा हूँ कि एक एडेड इन्फॉर्मेशन भी आपके पास आ जाए इंटरलिंकिंग करके। वैसे ही जो महाराष्ट्र का जो है छत्रपति शाहू जी वाला जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, उसमें बहुत ज़्यादा ट्रैफिक हो गया है एयरलाइन एयर एयरक्राफ्ट्स का, तो उसको डीकंजेस्ट करने के लिए एक नवी मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाया जा रहा है, ठीक। ये बेलापुर नवी मुंबई में बनाया जा रहा है। अब भैया ये एयरपोर्ट बनाया जाएगा तो कुछ ज़मीनें वहाँ पे एक्वायर की जाएंगी, ठीक, उसका कुछ डेवलप किया जाएगा। जैसे जेवर है, ग्रेटर नोएडा डेवलप किया गया, जेवर बन रहा है, तो वो ज़मीनें एक्वायर करके, अधिग्रहण करके, एक्विजिशन करके डेवलप कौन कर रहा है? City and industrial development corporation, ठीक। तो अब इस एयरपोर्ट के लिए, अब जब ये जो जगह है बेलापुर नवी मुंबई, तो यहाँ पे एक लीडर, मतलब अभी तो जिंद नहीं है दुनिया में, लेकिन ये बड़े इन्फ्लुएंशियल लीडर थे डीबी पाटिल। इन्होंने हमेशा जो है फार्मर्स के लिए, गरीबों के लिए आवाज़ उठाई। यहाँ तक कि जब ये छियासी साल के थे तब भी, और एम्बुलेंस में थे, तबीयत इनकी बहुत ख़राब थी, तब भी ये जो भूमि अधिग्रहण और इन सब के लिए जो है एम्बुलेंस में लेट के भी वहाँ से प्रोटेस्ट कर रहे थे ये। तो सत्तासी साल में इनका खैर निधन हो गया। काफ़ी बार, पांच बार करीबन एमएलए रहे, एक बार दो बार एमपी भी रहे ये, ठीक, उसी जगह से, ताकि मतलब इससे बदलता है कि लोकल लीडर, वहाँ के लोकल लोगों का बड़ा अच्छा सपोर्ट था उनको। एमएलए रहे, फिर एमएलसी भी रहे ये डीबी पाटिल, ठीक। तो ये इनके जो फॉलोअर्स हैं वो कह रहे हैं कि देखिए ऐसा है कि नवी मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट जहां बन रहा है, जहां पे जिस व्यक्ति ने हमारे लिए इतनी लड़ाई लगी और ये जगह वहां पे एयरपोर्ट बनना बनाया जा रहा है, और इनकी वजह से एक और भी निर्णय भी हुआ था कि जो भी पहली बार यहाँ पे हुआ कि जो भी फार्मर से ज़मीन लेके या फिर इस तरीके से ज़मीन लेके कोई डेवलपमेंट कराया जाना है तो बोर्ड ये कॉरपोरेशन कुछ होंगे, तो अगर सिटी विटी डेवलप कर रहे हो तो उसमें से साढ़े बारह प्रतिशत जो लैंड होगी डेवलप होने के बाद वो फार्मर्स के लिए होगी, ठीक। ये पहली बार इनके ही सब एफर्ट्स की वजह से हुआ था। फिर इसको जो है अब पूरे स्टेट में लागू कर दिया गया है कि कहीं पे भी मान लीजिए कोई नया शहर या फिर इस तरीके से कुछ बसाया जाता है, कुछ होता है, तो जो लैंड डेवलप होके आती है उसमें साढ़े बारह प्रतिशत रिजर्व रहती है फार्मर्स के लिए कि भैया उन्हीं को प्लॉट दिया जाएगा, उन्हीं को जो, ये हर जगह है, ये यहाँ पे भी यूपी में हर जगह है ये, लेकिन ये यहाँ पर इनके एफर्ट से हुआ था। तो अब यहाँ के, यहाँ पे इनके जो फॉलोअर्स हैं वो ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं सिडको ऑफिस के सामने कि भाई साहब डीबी पाटिल नाम से ये नवी मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है इसका नाम डीबी पाटिल, इसमें जैसे छत्रपति शाहू जी महाराज इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वैसे ही जो है DB Patil Navi Mumbai international airport होना चाहिए। अभी जो चल रही है, जो बात चल रही है वो ये है कि बाला साहब ठाकरे जो शिवसेना जी के, शिवसेना के फाउंडर थे बाला साहब ठाकरे, ठाकरे जी, उनके नाम पे होने वाला है। तो दोनों लोग अब देखो क्या होता है आगे। अभी तो खैर महाराष्ट्र में शिवसेना की सरकार को ही बड़ा खतरा है, ठीक, कल देख पता चलेगा क्या होगा क्या नहीं, ठीक। तो यहाँ पे ये सारा जो है ये एसोसिएटेड रहे पीजेंट और वर्कर पार्टी से भी 1950 से लगातार ये जो है पॉलिटिक्स में थे, ठीक। तो ये सारी चीज़ें मैंने इनके बारे में आपको बता दी है, अब आपको आराम से समझ में आ जाएगा, एक बार आप इसको पढ़ेंगे पीडीएफ को तो हो जाएगा, ठीक। देखिए एक नया स्पाईवेयर आ गया। स्पाईवेयर क्या, छुप कर आपकी सारी बातें रिकॉर्ड करना, मैसेजेस को पढ़ना और जो है जो इसका ओनर है उसको बताना, ठीक। अब ये स्पाईवेयर जो है हर्मिट नाम है इसका, हर्मिट जो है स्पाईवेयर वैसे ही है जैसे आप लोगों ने सुना होगा पेगासस एक था व्हाट्सएप में यूज़ किया जाता था, एनएसओ इसराइल के द्वारा बनाया जाता है और वो उसको बेचते हैं, ठीक, गवर्नमेंट्स को बेचते हैं। वैसे ही हर्मिट स्पाईवेयर भी जो है।
ये कमर्शियल जो है स्पाईवेयर है, इसको भी गवर्नमेंट्स को बेचा है, तो गवर्नमेंट खरीदती है इसको अपने यहाँ कुछ सर्विलांस, निगरानी ये सब करने के लिए। तो लुकआउट नाम से एक क्लाउड बेस्ड सिक्योरिटी कंपनी, उसने बताया कि हर्मिट जो स्पाईवेयर है, नया स्पाईवेयर, ये एंड्रॉयड और एप्पल वाले आईओएस डिवाइसेस के लिए खतरा है, ठीक। कमर्शियल स्पाईवेयर है, इसका यूज़ अभी जो है देखा गया है कजाकिस्तान, इटली और नदर्न सीरिया के द्वारा किया गया। कजाकिस्तान में तो अप्रैल 2022 में पहली बार डिटेक्ट हुआ था कजाकिस्तान में, जहाँ पे देखा गया था कि कई सारे लोग जो है गवर्नमेंट के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे थे, तो उसने स्पाईवेयर का यूज़ किया और उसमें देखा अच्छा कौन जो है षड्यंत्र कर रहा है गवर्नमेंट के खिलाफ, क्या बोल रहा है, कौन क्या कर रहा है। फिर बहुत मतलब बुरी तरीके से उस प्रोटेस्ट को इन्होंने जो है धराशायी कर दिया था कजाकिस्तान ने हिंसक रूप से। तो ये चीज़ें हैं। हर्मिट एक स्पाईवेयर है, कजाकिस्तान में पहली बार डिटेक्ट हुआ, ठीक। और ये मतलब वही है कि आप मॉड्यूलर स्पाईवेयर है, धीरे से मतलब आपकी में डाउनलोड हो जाएगा। जो ऐप्स हैं जिनमें आप ये देते हो ना परमिशन कि हाँ रिकॉर्ड कर सकता है, ऑडियो वीडियो कर सकता है, कॉन्टैक्ट लिस्ट में जा सकता है, ये सारे आपने मान लीजिए कोई ट्रस्टेड है उसमें भी कर दिया ये काम, ठीक, परमिशन, तो उस परमिशन को ये नए मॉड्यूल को इस तरीके डाल के अपने लिए यूज़ कर लेगा और फिर आपके और रिकॉर्ड मतलब रूटेड डिवाइस को एक्सप्लॉइट करेगा, रिकॉर्ड कर सकता है, ऑडियो कॉल्स रीडायरेक्ट करना, ठीक, सब कुछ कर सकता है। मतलब आप समझ लो कि फ़ोन आपके हाथ में होगा ना तो आपको ऐसा लगेगा कि प्राइवेसी तो आपकी ख़त्म है, अब बल्कि आपके खिलाफ भी यूज़ किया सकता है ये चीज़ अगर सरकार ये करना चाहे तो, ठीक। तो ये चीज़ है। और ऐसा करता ही है कि आपके सामने मान लीजिए कोई ऐसा वेब पेज चल रहा है, मैं, मैं जस्ट नाम लेके बता रहा हूँ, इससे लेना देना कुछ भी नहीं है। मान लीजिए कोई, अच्छा चलो नाम नहीं, नहीं लेता हूँ, कोई ऐसा वेब पेज है जो आप रेगुलरली यूज़ करते हो सोशल मीडिया का, आपको लग रहा है आप वो यूज़ कर रहे हो, ये इम्पर्सोनेट करेगा उसको, ठीक है ना। तो मतलब ऐसा लगेगा कि आप उसी को यूज़ कर रहे हो, प्रतिरूपित करेगा और बैकग्राउंड में अपना काम करता चला जाएगा। तो ये चीज़ें समझने वाली हैं। यूरोपियन यूनियन कैंडिडेट स्टेटस, अब देखो यूरोपियन यूनियन आपको पता है यूरोप की 27 कंट्रियों से मिलकर बनता है, ठीक। ये कंट्रियों ने अपना इकोनॉमिकली जो है यूनिफिकेशन किया है कि भैया मार्केट में जो है ट्रेड वेड जो है मार्केट एक्सेस रहेगा, फ्री ऑफ कॉस्ट बॉर्डर बिल्कुल नहीं रहेगा, ठीक। कुछ कंट्री जो बीच में ग्रे दिख रही है वो नहीं है इसमें। कुछ कंट्री जो आपको यहाँ पे दिख रही है ना ऑरेंज वाली, ये चाहती हैं यूरोपियन यूनियन में आना। तो वैसे ही यूक्रेन, मालदोवा और जॉर्जिया, इन्होंने यूरोपियन यूनियन में बोला था, यूरोपियन पार्लियामेंट ने बोल भी दिया ठीक है भैया आ जाओ, तुम्हें कैंडिडेसी दे दी जाती, मतलब अभी तुम जो है उम्मीदवार हो, ठीक है, फिर देखा जाएगा। और अगर सारे मानक पूरे करते हो तुम भी, तुम्हें खुद भी जो है कुछ राजनीतिक और आर्थिक रिफॉर्म सुधार करने पड़ेंगे, तो फिर हम आपको यूरोपियन यूनियन में एडमिशन दे देंगे, ठीक। तो ऐसा लग रहा है फाइनल वोट जो है यूरोपियन काउंसिल के पास रहेगा। अभी यूरोपियन पार्लियामेंट से इनको कैंडिडेसी दी गई है, उम्मीदवार बनाया गया, लेकिन फाइनल डिसीजन कौन लेगा? यूरोपियन काउंसिल। इकोनॉमिकली तो कनेक्टेड है लेकिन पॉलिटिकली नहीं है। अलग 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 कंट्री में देख रहे हो अपने अपने अलग अलग president head, head of state होते हैं, लेकिन जो इनकी इकोनॉमिक पॉलिसीज होती हैं वो कनेक्टेड हैं कि भाई साहब ट्रेड वेड वाली, ट्रेड वेड से रिलेटेड ये चीज़ है, इसीलिए काफ़ी दिक्कत होती थी और ब्रिटेन अब अपना अलग हो लिया। अगला टॉपिक है central advisory board on disability. अब देखो ये एक बोर्ड बनाया गया था एडवाइस करने के लिए, सलाह देने के लिए विकलांग लोगों से संबंधित। तो ये विकलांग लोगों से संबंधित कौन सा मंत्रालय काम करता है? सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय, social justice and empowerment ministry. तो इन्होंने जब पर्सन्स विद डिसेबिलिटी एक्ट 2016 बनाया था तो उसमें कैप भी बनाया था। कैप से ये कहा था कि भैया पाँच साल में जितनी भी सार्वजनिक जो ऑफिसेज हैं, पब्लिक ऑफिसेज हैं, उन सबको एक्सेसिबल बनाना है, सुगम बनाना है दिव्यांगजनों के लिए। जैसे कहीं पे स्टेयर्स है तो कोई व्हील चेयर से आ रहा तो स्टेयर कैसे चढ़ पाएगा, तो उसके लिए आप रैंप बना दीजिए, ठीक। और वहाँ पे मान लीजिए कोई विजुअली इम्पेयर्ड जो है दिव्यांग है, वो जाके उसको जो है कोई या तो आप वहाँ पे ब्रेल लिपि रखो, ठीक, अगर वो नहीं आता तो कोई उसको असिस्ट करे, वो देख नहीं पा रहा है, तो इस तरीके से सुगम बनाने वाली बात करी गई थी। तो पाँच साल का टाइम दिया गया था जो कि अभी ख़त्म होने वाला है। तो सेंट्रल एडवाइजरी बोर्ड ने कहा है सभी स्टेट और यूनियन टेरिटरी से कि भाई साहब चिन्हित करो, आइडेंटिफाई करो पब्लिक अभी कौन सी, अभी भी कौन सी ऐसी पब्लिक बिल्डिंग्स हैं जो एक्सेसिबल नहीं है, बनानी जानी है इकतीस जुलाई तक, और फिर जो है एक्सटेंशन चाहिए तो बता दो, तो हम बात करेंगे और सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय को बता भी देंगे कि हाँ भैया ये बचे हुए हैं, ठीक। तो ये चीज़ें हैं यहाँ पर, और ये इनका ये हर छः महीने में एक बार करीबन मिलते हैं, बात करते हैं। और अभी कौन मंत्री हैं भैया? वीरेंद्र कुमार मंत्री हैं, मिनिस्टर हैं सोशल जस्टिस और एम्पावरमेंट के, ठीक। हर छः महीने में मिलने की बात हुई थी 2016 में, लेकिन अभी तक इनकी मीटिंग खाली पाँच ही हो पाई है। लास्ट मीटिंग 2020 में हुई थी, अभी मीटिंग होने वाली है। 16 जून 2022 तक जो है एक्सेसिबल बनाना था, जो कि टाइम निकल गया है, अब इकतीस जुलाई तक उन्होंने कहा है कि कर लो, ठीक। Advance light helicopter mark three M K three squadron, ये कल भी हम लोगों ने पढ़ा था इसके बारे में, ठीक। तो जो स्क्वाड्रन कौन सी है? 835 स्क्वाड्रन है, जो कि कोस्टल गार्ड की है, यानी कि तटरक्षक बल की है। इसको, इसमें आपका A L H helicopter mark three, इसका देखिए नाम ए एल एच है, advance light helicopter mark three, वैसे इसको ध्रुव बोलते हैं, ध्यान रखना ध्रुव, ठीक। एच ए एल ने बनाया है। और ध्रुव में अगर मान लीजिए कुछ कॉम्बैट वाली अगर आप कैपेबिलिटीज़ दे दोगे, लड़ाई वड़ाई वाली, और मतलब इसमें वेपन वेपन लगा दोगे, तो इसी का नाम हो जाता है रुद्र। ध्यान से समझो, ठीक है। अरे यार ये क्या घूम जाता है मेरे भाई, तो इसका नाम हो जाता है रुद्र, ठीक। L A L H M K three Dhruv नाम से है, उसको वेपन वेपन लगा दोगे तो हो जाएगा रुद्र, ठीक। और साथ ही साथ एक चीज समझ लो, इसमें एल एच एम के थ्री में शक्ति इंजन लगता है, शक्ति इंजन लगाया जाता है, जो कि फ्रांस की एक कंपनी है साफरान, ठीक। उसका जो है एक वो है, नाम मैं भी भूल जाता हूँ इसलिए लिख रखा मैंने, आर्डिडेन ए वन एच वन, ठीक। तो एच एल और फ्रांस की साफरान ने मिलकर आर्डिडेन वन एच वन, जो कि शक्ति नाम से माना जाता है, उसको लगाया जा रहा है आपका A L H M K three, यानी कि ध्रुव या फिर रुद्र अगर जो है कॉम्बैट वाला हेलीकॉप्टर है तो। ठीक, तो ये वाला हेलीकॉप्टर इंडक्ट कर लिया गया है दो सौ आठ सौ पैंतीस स्क्वाड्रन में पोरबंदर गुजरात, किसके द्वारा? इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा। अब आप लोगों को मैंने पढ़ाया हुआ है कि टेरिटो जो बेस लाइन होती है, ठीक है, जैसे केरला हो गया, गोवा हो गया, आपका आपका कर्नाटका हो गया, मुंबई हो गया, वो महाराष्ट्र हो गया, तो ये समुद्र है, तो इसमें जो है पहला बारह नॉटिकल माइल जो होता है वो टेरिटोरियल वाटर होता है। फिर उसके बाद जो है आपका जो है आता है क्या, कॉन्टिगुअस जोन होता है, वो भी बारह आपका माइल नॉटिकल माइल्स का होता है। फिर उसके बाद जो है ऐसे ऐसे जाते जाओगे आप तो दो सौ यहाँ बेस लाइन से 200 नॉटिकल माइल क्या होता है भाई साहब, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है, ठीक। और उसके बियॉन्ड जो है हाई सीज होती हैं, ठीक है। हाई सीज में और इन सब पे कौन निगरानी रखता है? इंडियन नेवी निगरानी रखता है ब्लू सीज उसमें हाई सीज में। लेकिन कोस्ट गार्ड आपका ये पहला जो बारह नॉटिकल माइल है इसमें निगरानी रखता है, जहाँ पे स्टेट्स जो हैं अलग अलग उनके जो है लॉ एंड ऑर्डर में वो चीज़ें आती हैं। तो ये चीज़ ध्यान रखना। कोस्टल गार्ड किस तरीके से नेवी से अलग है, हो सकता है पूछ ले क्वेश्चन, तो इस तरीके से आपको पता होना चाहिए, ठीक। देखो हर चीज़ में आपको ग्रे एरिया नहीं होने चाहिए, ठीक है ना। या तो आपको बिल्कुल नहीं आता है, या तो आपको जो है आ, आता है बहुत अच्छे से। ये आधा अधूरा जो ज्ञान होता है ना, ये बहुत खतरनाक होता है। ये आपको ये बताता तो है कि हमें बहुत कुछ आता है, लेकिन आता उसको कुछ नहीं है। उसमें होता ये सिस्टम है कि अब निगेटिव मार्किंग वाले एग्जाम है, ठीक, prelims में और मेंस में तो आपको लिखना ही है, तो अगर आपको आधा अधूरा ज्ञान रहेगा तो वो फिर आपको कंफ्यूजन करके गलत लिखवा देगा या फिर गलत मार्किंग करवा देगा। तो ये चीज़ है, ग्रे एरिया नहीं होना चाहिए, ग्रे और अधूरा ज्ञान नहीं होना चाहिए, ठीक। या तो बिल्कुल ना आए तो बहुत अच्छी बात है, आपको तुरंत डिसीजन लेने में आसानी मिलेगी। अगर थोड़ा बहुत अब आएगा तो गलत गड़बड़ है, पूरा अच्छे से आएगा तो सबसे अच्छी बात है, ठीक। तो ये चीज़ है। कमीशनिंग ऑफ दिस स्क्वाड्रन, अब इस अब देखो ये स्क्वाड्रन आ गया है कोस्टल गार्ड के पास में, तो सर्च एंड रेस्क्यू करना, ठीक, कोई शिप को ढूंढना या फिर फिशिंग शिप होती है, कई सारी चीज़ें होती हैं, या फिर मैरीटाइम सर्विलांस करना, समुद्री निगरानी करना, अब इसमें बहुत आसानी हो जाएगी। और साथ ही साथ आसानी ये भी है कि ज़्यादा टाइम तक कर सकते हो, दिन हो चाहे रात हो, किसी भी समय कर सकते हो, और ज़्यादा रेंज तक भी कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें अब A L H M K three के आने से हो गई हैं। ये एच एल के द्वारा बनाया गया, मैंने आपको बताया। शक्ति इंजन का उपयोग इसमें किया गया है, एडवांस राडार किया गया। राडार का फुल फॉर्म बताइए, टी एन टी का फुल फॉर्म बताइए, आर डी एक्स का फुल फॉर्म बताइए, एस ए आर, ठीक, सिंथेटिक एपर्चर राडार है, चलिए उसका फुल फॉर्म तो बता ही दिया। यूनेस्को का फुल फॉर्म बताइए, ठीक। तो इसमें full glass cockpit, Shakti engine. अच्छा एक और चीज़ है, विकास इंजन भी होता है, विकास इंजन जो है वो मैं नहीं हूँ, ठीक, विकास इंजन जो है वो रॉकेट इंजन है। और आपका गगनयान जो मिशन आने वाला है जिसमें इंडियन मतलब ह्यूमन को भेजना वाला है आपका इस स्पेस में, तो उसमें यूज़ होगा, ठीक। तो देख रहे हो कितनी लंबी छलांग हम लगवा रहे हैं विकास इंजन के थ्रू। तो ये चीज़ है, सबका साथ सबका विकास, ठीक। तो अब देखो यहाँ पर सिंथेटिक अपर्चर और एक्सटेंडेड रेंज तक कर सकता है, दिन और रात दो सब बता दिया हमने आपको पहले ही। तेरह L H M K three F card aircraft जो है इंडियन कोस्ट गार्ड लगाएगा पोरबंदर में, ठीक। अगला टॉपिक है पद्मा। पद्मा, अब देखो पद्म भूषण नहीं है, पद्मा रिवर नहीं है, यहाँ पे सिंपल सिंपल सा एक फुल फॉर्म है, payroll automation, payroll automation for disbursement of monthly allowance. बहुत सिंपल चीज है, बस आपको ये <coughs> फुल फॉर्म याद पढ़ लिया आपने तो समझ में आ गया। इससे क्या होगा, इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा, ठीक, अब जो भी उनके यहाँ कार्यरत हैं उनको जो भी भत्ता दिया जाता है मंथली, ठीक, अब वो ऑटोमेटिक चला जाया करेगा। Payroll automation of for disbursement of monthly allowance, simple सी चीज़ है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत। अब ये एक सेंट्रल मतलब वो हो गया है कि आप पद्मा का यूज़ करके इंडियन कोस्ट गार्ड कर रहा है, बाकी लोग को भी इसी प्रकार से मंथली अलाउंस ऑटोमेटिकली चला जाएगा, ठीक। सेंट्रलाइज्ड पे सिस्टम हो गया है, डिफेंस अकाउंट डिपार्टमेंट हेडक्वार्टर जो है ये सबको भेज सकेगा, one stop pay accounting solution हो गया है, ठीक। तो इसी के साथ में आज का सेशन खत्म करते हैं, लेकिन सेशन हम खत्म करते हैं एक motivation के साथ में। आज का जो कोट है जो हमारे अंदर एक बहुत ही ज़्यादा जो है motivation करने वाला है हम लोगों को, वो है कि ज़िंदगी ज़ख्मों से भरी है, वक्त को मरहम बनाना सीखो। मतलब प्रॉब्लम तो कभी ख़त्म ही नहीं होगी, और आप कभी ये मत सोचना कि आपके पास ही दुनिया की सारी प्रॉब्लम है या फिर आप ही सबसे अनलकी इंसान है दुनिया में। ये हमेशा ध्यान रखना, हर किसी की प्रॉब्लम है, अलग अलग विभिन्न प्रकार प्रॉब्लम है, ठीक है ना। अगर प्रॉब्लम ना होती, मैं जस्ट एक केस बता रहा हूँ रिलेशनशिप की, कई लोग को पैसे की प्रॉब्लम है तो कई लोग जो है इतने अमीर हैं तब भी उनके रिलेशनशिप की प्रॉब्लम है। भाई जेफ बेजोस जब दुनिया का सबसे बड़ा अमीर आदमी तब उसका डिवोर्स हुआ। अभी जो है गूगल का फाउंडर वाला कोई व्यक्ति है, वो छठा शायद दुनिया का सबसे अमीर आदमी है, उसका भी जो है डिवोर्स हो रहा है। तो पैसा आपको लगता है कि नहीं है तो वो प्रॉब्लम है, ठीक, मेरे पास रिश्ते बहुत अच्छे हैं तो ऐसा नहीं है, पैसा होने के बावजूद भी रिश्ते जो है लोगों के बिगड़ रहे हैं। मेन चीज़ है कि आपकी अपनी आकांक्षाएं क्या है, मेरी बात ध्यान से समझना। आपके, और देखो दोनों ही चीज़ गड़बड़ है, तो एक लिमिट से कम पैसा और एक लिमिट से ज़्यादा पैसा, वो लिमिट क्या है, आकांक्षाएं हैं आपकी, दोनों ही बहुत बुरी हैं, ठीक है ना, बहुत बुरी हैं। अगर सिर्फ ज़्यादा पैसे होने से ही दुनिया वो हो जाती, मतलब खुश हो जाती, तब तो फिर आ, कोई आ, कोई काम ही नहीं कर रहा होता, मुकेश अंबानी भी काम ना कर रहे होते, ठीक है ना, अडानी भी काम ना कर रहे होते, ठीक है ना, ये आपका जो भी अमीर आदमी है। और लेकिन एक लिमिट से पैसा कम होना कि मतलब आप बेसिक एमिनिटीज़ में बहुत बहुत दिक्कत वाली बात है। तो इन सब के बीच में आती हैं महत्वाकांक्षाएं, आकांक्षाएं अपनी। तो वही चीज़ है कि ज़िंदगी ज़ख्मों से भरी है, वक्त, जैसे बुद्धा जी ने क्या बोला है, यही तो बोला है कि दुनिया में जो है बहुत।
आ, मतलब निराशा है, और उस निराशा का कारण है सौरव है, उस सौरव का कारण है डिज़ायर। तो डिज़ायर क्या है? डिज़ायर वही है कि आपके पास जो है वो कूड़ा है, आपको और चाहिए, ठीक। जो आपके पास है आप उसकी कभी अहमियत समझते नहीं है, ये सबसे बड़ी खराबी है, ठीक है ना। आपके पास सब कुछ होगा लेकिन आपको लगेगा कि आपके पास कुछ नहीं है। ये होती है आपकी, मतलब कि आपको कभी भी ना खुश रहने रखने की पूरा जो है मटेरियल इसमें होता है, ठीक है। वही चीज़ होती है, आप ये सोचते रहते हो कि यार मेरे पास और मटेरियल आ जाए तो मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है मेरे भाई। अगर सिर्फ मटेरियल से होता सिलेक्शन तो इंडियन गवर्नमेंट का कितना खर्चा बच जाता है सोचो। सिर्फ एनसीईआरटी, भाई एनसीईआरटी से बेहतर तो कोई मटेरियल है नहीं, सब लोग वहीं से बना रहे हैं, ठीक है। जो कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की बात करें तो एनसीईआरटी छापती और कहती घर पे जो है डिलीवर कराती, कहती अपना देख लेना। तो फिर ये स्कूल टीचर्स और ये ऑनलाइन ये सब करने की क्या ज़रूरत थी? तो मटेरियल तो इज़ जस्ट मटेरियल, दिमाग में कैसे पहुंचाओगे उसको समझना जरूरी है। ज़िंदगी जख्मों से भरी है, वक्त को मरहम बनाना सीख लो, ठीक। कुछ चीज़ें होती हैं वक्त के साथ में जो है वो सही हो जाती हैं, ठीक। ठंडा करना सीखो, ऐसा कहते हैं। हारना तो है ही मौत के सामने, ठीक, हारना तो है ही मौत के सामने, पहले ज़िंदगी से जीना सीख लो। मतलब मौत ऐसी चीज़ है जो इनएविटेबल है, आनी ही है, तो उसको सोच सोच के क्यों हारे बैठे हो, अभी ज़िंदगी तो जीना सीख लो। इसलिए मैं कहता हूँ किताबी कीड़े मत बनो, पढ़ो, एंजॉय करो, सब कुछ करो। एक बै-, एक बैलेंस होना जरूरी है। आपका माइंड क्लियर होना चाहिए कि आप किस समय आपकी प्रायोरिटी क्या है, ठीक है ना। आप हर चीज़ जो है एक समय में करना, करना चाहोगे तो नहीं कर पाओगे, हर चीज़ नहीं मिल सकती, हर दोनों हाथ में लड्डू नहीं हो सकते। आपको ये लगता है कि मैं ये भी, मैं पढ़ भी लूँ, मैं पैसा भी कमा लूँ, मैं जो हूँ क्या कहते हैं सब पूरा मेरा कंट्री पूरा रिकॉग्निशन भी हो जाए दुनिया में, तो ऐसा नहीं हो पाता है, ठीक। ऐसा जो आपको लग भी रहा है ना कि कई लोग का हो रहा है, तो ऐसा वो सब दिखावटी है। उनसे खुद भी आगे पूछो कि क्या है, तो प्रॉब्लम होंगी। तो और डर डर के कई लोग होते हैं कि डर डर के जीते रहते हैं, तो भैया अभी नहीं जियोगे तो मरने के बाद जियोगे क्या? तो ये कुछ चीज़ें हैं, प्लीज़ इसको ध्यान दीजिए। और ये सारी जो मार्केटिंग वाली चीज़ें हैं, UPSC, मैंने आप लोग फिर से बता देता हूँ, UPSC और UPPSC, ठीक, इनके लिए मेंस का 2022 का जो मेंस है उसके लिए one to one CGM counselling guidance और, अ, जो है मेंटरशिप प्रोग्राम है, वन टू वन इंटरेक्शन होगा, 1 जुलाई से चालू है, बट अभी भी आप ज्वाइन कर सकते हो। और वहीं UPSC, UPPSC के लिए दोनों के लिए 2023 का प्री कम मेंस इंटीग्रेटेड मॉड्यूल भी है, ठीक, अलग-अलग भी आप ले सकते हो। 5 जुलाई से स्टार्ट है ऑफिशियली, बट अभी भी आप ज्वाइन कर सकते हो। इस सीजीएम प्रोग्राम और इनके वीडियो जो है मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप वहां जाके देख लीजिएगा।
इसके अलावा जीएस मेंस आंसर राइटिंग, ठीक, और एसे राइटिंग प्रोग्राम चल रहा है। अगर आप लोग ज्वाइन करना चाहते हो, देखो इसमें टेन बाई टेन क्या मतलब है, दस रुपये लगेंगे इवेल्युएट अगर आप मुझसे कराना चाहते हो हर दस मार्क के क्वेश्चन का, क्योंकि कई लोग बड़े सयाने हैं, वो क्या करते हैं कि वो बीस बीस मार्क्स वाले क्वेश्चन बड़े बड़े ले आएंगे और इवेल्युएट कराएंगे। कई लोग तो ऐसे लेके आ जाते हैं कि इवेल्युएट कर दिए दस रुपये में, ठीक। तो ये मतलब आप खुद से ट्रस्टवर्दी नहीं हो तो मुझसे मतलब क्या चाह रहे हो। फ्री में देने में क्या दिक्कत है कि वो फ्री में फिर कुछ भी लिख देते हैं, उनको लगता है अरे उन्होंने चेक किया तो ठीक, नहीं किया तो कोई बात नहीं। तो ये सब चीज़ें छोड़ दो, थोड़ा सीरियस रहो। कई लोग ये करते हैं क्वेश्चन बढ़ा दिया, ठीक, अब आपने और दस आपने कहा कि नहीं इवेल्युएशन कराना है तो आपको जो है इस पर कुछ पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक। तो जैसे मैंने बताया कि सौ रुपये इनिशियल पेमेंट है, फिर आप दस क्वेश्चन जब आपके हो जाएंगे दस मार्क्स वाले, तो फिर आपको जो है रिचार्ज कराना पड़ेगा, फिर से करो फिर दस। तो इससे क्या होता है कि आप एक आंसर नहीं, आप दस आंसर लिखते हो, तो उससे प्रैक्टिस होती है आपकी। कई लोग क्या है जब उनको ये बताओ तो वो क्या करेंगे, होशियारी दिखा के आपको सिर्फ दस रुपये भेज देंगे कि भैया ये वाला कर दो, आगे तो भेजना ही नहीं है। तो मतलब किस तरीके किस सोच के साथ रह रहे हो मेरे भाई, मतलब क्या सोचते हो आप, क्या लगता है कि सब कुछ फ्री के चक्कर में जो रहता है ना वो फिर फ्री में ही रह जाती है, उसकी वैल्यू फ्री रहती है फिर, ठीक। तो ये चीज़ समझ लेना। ऐसे जो है आपका पचहत्तर रुपये में इवेल्युएट किया जाएगा। और जो इवेल्युएशन की जो टेक्निक्स हैं वो आपने देखी हुई हैं, पहले मैंने जनवरी फरवरी मार्च में फ्री में सारा कुछ कराया था, मैं उसी लेसन को लेते हुए मैं अब फिर से करा रहा हूँ। मैंने देखा है कि फ्री में तो लोग बहुत कूद कूद के आते हैं, लेकिन फिर जब थोड़ा सा भी कह दो सिर्फ दस रुपये है यार, तब भी उनको बड़ा उसको महंगा लग रहा है। तो खैर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आ, ये ऐसा होता है, ये ऐसा होता है फिर, लेकिन टाइम की जो वैल्यू है और सही क्वालिटी गाइडेंस की जो वैल्यू है वो नहीं समझ पा रहे हो आप, ये चीज़ है। अगला है करंट अफेयर का जो है हमारा मॉड्यूल है, इसमें सिर्फ आपको पीडीएफ चाहिए तो पचास रुपये पर मंथ देना पड़ेगा, और इतना रीजनेबल, इतना कम है यार, इसमें भी आप पता नहीं कैसे, मतलब आप क्वालिटी तो देखो यार, ठीक, इससे कितना आपको फ़ायदा होने वाला है। इसके अलावा अगर आप डाउट डिस्कशन भी करना चाहते हो पीडीएफ के साथ साथ, तो पर मंथ आपको सौ रुपये देने पड़ेंगे। इन दोनों को ही आप आज ही से ज्वाइन कर सकते हो, ठीक। तो ये सारे हैं और ये पेमेंट डिटेल्स हैं। ये नंबर आपका यूपीआई है मेरा, ठीक, nine six five zero three four seven two seven two Y B L. इसके अलावा जो है इसी नंबर पे आप पेटीएम भी कर सकते हो, एच डी एफ सी की नेट बैंकिंग कर सकते हो, यहाँ से क्यू आर कोड करके आप फ़ोन पे के थ्रू कर सकते हो, ठीक। यूपीआई कर लोगे तो आपके पास कोई भी हो, चाहे गूगल पे हो, भीम हो, पेटीएम हो, फ़ोन पे हो, किसी से भी कर सकते हो यूपीआई डाल के। वन टाइम पेमेंट है। 2023 वाला जो बस मॉड्यूल है उसमें इंस्टॉलमेंट है, अगर आप इंटीग्रेटेड प्री का मेंस वाला करते हो तो, अदरवाइज सिर्फ जो है prelims करना चाहते हो, ठीक, सिर्फ prelims ही पास करना चाहते हो तो फिर आप वो भी ले सकते हो, कोई ऐसी टेंशन वाली बात नहीं है। तो चलिए कल फिर से मुलाकात होगी सुबह छः बजे, तब तक के लिए आप लोगों से लेते हैं अलविदा। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है, वंदे वंदे मातरम। देखिए फिर से बोल दे रहा हूँ, जिंदगी जख्मों से भरी है, वक्त को मरहम बनाना सीख लो, हारना तो है ही मौत के सामने, पहले ज़िंदगी से जीना सीख लो। जय हिंद।